हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है online study series में। दोस्तों ये जो वीडियो होने वाली है जीवन परिचय के ऊपर होने वाली है, ठीक ना। ये वीडियो बहुत ही अच्छे तरीके से बनाई जा रही है और ये वीडियो तुलसीदास के जीवन परिचय पर बनाई जा रही है। देखिए तुलसीदास जी का जीवन परिचय को बहुत ही अच्छे तरीके से और कम से कम शब्दों में पूरे विधिवत लिखा गया है, ठीक ना। शब्द तो कम लगे हैं लेकिन मूल मूल शब्दों को ही लिखा गया है, जैसे आप देख पा रहे हैं, ठीक है। बिना वीडियो को स्किप किए आप एकदम एक एक करके पूरा इनके तुलसीदास के जीवन परिचय को ध्यान से देखिए। सबसे पहले हेडिंग लगाएंगे तुलसीदास, उसके बाद दूसरा हेडिंग हमारा रहता है जीवन परिचय, उसके बाद हम लिखेंगे तुलसीदास के बारे में। तो कहा गया है कि गोस्वामी तुलसीदास जी का जन्म सन 1532 ईस्वी में बांदा जिले के राजापुर ग्राम में हुआ था। आप यहाँ सन पे ध्यान दे दिए, उसके बाद यहाँ उनके किस गांव में जन्म हुआ था, यहाँ, ठीक ना, यहाँ ध्यान दे दिए। कुछ विद्वान इनका जन्म एटा जिले के सोरो ग्राम में मानते हैं, मतलब इनके जन्म स्थान पर भी मतभेद जताया जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने राजापुर का ही समर्थन किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनका नाम आप लोग सुने होंगे, ये भी बहुत बड़े लेखक थे, इन्होंने राजापुर का ही समर्थन किया है। तुलसी सरयू प्रारीण ब्राह्मण थे। इनके पिता आत्माराम दुबे और माता हुलसी, माता के क्या नाम था? हुलसी, ये याद रखना है आपको। ने अभुक्त मूल नक्षत्र में उत्पन्न होने के कारण इन्हें त्याग दिया था, मतलब ये ये पैदा हुए थे, ठीक है, किस नक्षत्र में? तो अभुक्त मूल नक्षत्र में। इनका बचपन अनेक आपदाओं के बीच व्यतीत हुआ। जब ये छोटे थे इन्होंने अप, अनेक आपदाओं को सहन किया। सौभाग्य से इनको बाबा नरहरिदास जैसे गुरु का साथ मिला। इनके गुरु का क्या नाम है? तो नरहरि दास। इन्हीं की कृपा से इनको शास्त्रों के अध्ययन अनुशीलन का अवसर मिला। मतलब कि ये शास्त्र का अध्ययन किए किसके सहयोग से? तो नरहरि दास जैसे जो गुरु थे उनके सहयोग से। स्वामी जी के साथ ये काशी आ गए। अपने गुरु के साथ कहाँ आ गए? तो काशी। काशी बनारस को ही कहते हैं, ठीक ना। जहाँ परम विद्वान महात्मा शेष सनातन जी ने इन्हें वेद, वेदांग, दर्शन, इतिहास, पुराण आदि में शिक्षा दी। तुलसीदास का विवाह दीनबंधु पाठक की सुंदर और विदुषी कन्या रत्नावली से हुआ था। तो तुलसीदास का विवाह किसके साथ किसके साथ हुआ था? तो ये देखिए, यहाँ ध्यान देना है, दीनबंधु पाठक की एक सुंदर और बहुत ही चतुर लड़की थी जिसका नाम क्या था? रत्नावली, यानी कि तुलसीदास की ये पत्नी हुई हुआ था। इन्हें अपने रूपवती पत्नी से अत्यधिक प्रेम था। एक बार पत्नी द्वारा बिना कहे मायके चले जाने पर अर्धरात्रि में आंधी आंधी तूफान का सामना करते हुए ये अपने ससुराल जा पहुंचे। मतलब कि रात को ही पत्नी के लिए कहाँ चले गए? तो ससुराल। और रास्ते में क्या इन्होंने देखा? तो आंधी तूफान का सामना भी किए। इस पर अपनी पत्नी से फटकार सुनकर वैराग्य हो गया। ये ये मुख्य पॉइंट देना है। वैराग्य मतलब साधुवाद का गुण इसमें इनमें उत्पन्न हो गया। किन में? तुलसीदास में। अनेक तीर्थ का भ्रमण करते हुए ये राम के पवित्र चरित्र का गायन करने लगे। माने ये राम के भक्ति का गुणगान करने लगे। अपनी अधिकांश रचनाएं इन्होंने चित्रकूट, काशी और अयोध्या में ही लिखी। मतलब कि चित्रकूट में, काशी में और अयोध्या में जब ये रह रहे थे उसी समय अधिकांश जो रचनाएं थी इन्होंने लिखी। काशी के अस्सी घाट पर सन सोलह सौ तेईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। यहाँ तक जो है इसमें हमें क्या क्या ध्यान देना था? तो जन्म जो है इनका जरूर आप लोग अच्छा से ध्यान दीजिएगा कि जन्म किस समय पे हुआ है, कहाँ पे हुआ है, पिता कौन थे, माता कौन थे, गुरुजी कौन थे, और और लास्ट में जो मुख्य पॉइंट दिया गया है कि ये इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई है, इस पर हमें ज़्यादा फोकस करना है एग्जाम के दौरान। ये यही एग्जामिनर हमेशा देखता है कि जो मेन बातें हैं बालक ने लिखा है कि नहीं लिखा है। अब आगे देखते हैं रचनाएं, उसके बाद यहाँ तक लिख देंगे तो हमको तीन मार्क तो मिल ही जाएंगे। और रचनाएं लिख देंगे, रचनाएं देखिए तो रचनाएं एक बोलता है तुलसीदास की कुछ प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित है। निम्नलिखित श्री रामचरितमानस, ये तुलसीदास की एक रचना है। विनय पत्रिका, ये भी एक रचना है। कवितावली, दोहावली और इत्यादि, ठीक ना। अब साहित्य में स्थान, अब तुलसीदास के बारे में इतना पढ़े हैं तो इनके साहित्य में क्या क्या स्थान था, इसे इन्हें किस प्रकार के मतलब कि कवि माना गया है, महान थे या मतलब कि न्यूनतम थे ऐसे। तो गोस्वामी तुलसीदास हिंदी साहित्य के सर्वश्रेष्ठ कवि थे, माने सर्वश्रेष्ठ कवियों में इनका भी नाम है। इन्होंने अपने काल के समाज की विसंगतियों पर प्रकाश डालते हुए उनके निवारण का उपाय सुलझाए। माने इनके जमाने में जो जो समाज में कुरीतियाँ थी उस पर ये बहुत ही ध्यान दिए और उसके निवारण के लिए अनेक रचनाएं भी की, जिससे समाज का क्या हो, मतलब कि विकास हो, अंधविश्वास हटे, अनेक कुरीतियाँ उनके साथ से हटे। साथ ही अनेक मतों और विचारधाराओं के समन्वय स्थापित करके समाज में पुनर् पुनर्जागरण का मंत्र फूंका। इसलिए इन्हें समाज का पथ पथ प्रदर्शक कवि कहा जाता है। यानी समाज के पथ पर, प्रदर्शक कवि किसे कहा गया है? तो तुलसीदास के। ठीक है, यहाँ तुलसीदास की जीवन परिचय क्या हो गई? समाप्त हो गई। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी हो तो इसे थोड़ा सा लाइक करिए, वीडियो पर कमेंट कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि हमारा सहयोग मिलते रहे और हम मोटिवेट हो करके आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो और बनाते रहे, ताकि आपका एग्जाम में हम लोग क्या कर सके, अच्छे से सहायता कर सके। ठीक है, धन्यवाद, जय हिंद।